इमार्चल प्रदेश पत्थ परिवेहन निगम ने राजे में अपने सफर के 50 वर्ष पूरे कर लिये हैं। इसी उपलक्षे पर HRTC स्वर्ण जयंति मना रहा है। HRTC बीते 50 वर्षों की यादगार और संगर्शील यात्रा को प्रदर्शित करने के लिए परिवेहन निगम के शिमला कारियाले में एक बस संगरहाले बनाने जा रहा है। इसमें अब तक के बसों के मॉडल, पुरानी टिक्टे, बसों की पुरानी तस्वीरे और कल पूर्जे संजोए जाएंगे। निगम के प्रबंद निदेशक रोहिंचन ठाकु ने बताया कि HRTC इस अफसर को स्वर्ण जहिंती उत्सव के रूप में मना रहा है। उन्होंने बताया कि निगम HRTC बसों की वीडियो और फोटोस परधा आयोजित कर चुका है। उन्होंने कहा कि शिमला में बनने वाले संगरहाले में साल 1974 से 2024 तक निगम के बेडे में शामिल हुई हर प्रकार की बसों के मॉडल प्रदर्शित किये जाएंगे। इसके लिए निगम ने बसों के मॉडल बनवाने शुरू कर दिये हैं और अब तक 6 तरह की बसों के मॉडल तयार हो चुके हैं वो अन्य पर काम जा रही है ये बस नंगरा हाले अप रदेश में बस सेवा के शुरूआत से लेकर इलेक्ट्रिक बसों के संचालन तक के रोचक सफर को मॉडल के जरिये दिखाएगा हमारे HRTC के अब 50 यर्ज चले वे हैं और 2nd October 2024 को हमारे 50 यर्ज कंप्रीट हो जाएंगे हम अपना पास दिखाना चाहते हैं प्रेजन दिखाना चाहते हैं तो लगबख 6 या 7 जेनरेशन बस इसकी आगई है 1960 में एक डॉज का मॉडल चलता था आज की तरह में लेक्रिक पास बस की बात कर रहे हैं इन दोनों के बीच में 6 या 7 चेंज आए हैं बीच में हम सब को दर्शाना चाहते हैं रोंजन ठागुर ने बताया कि एचाटीसी 30 मई तक अपने सभी 31 इकाईयों को प्रदेश में कैशलेस करने जा रहा है पहले चरण में शिमला की लोकल बसों और वॉल्वो को कैशलेस कर दिया गया है और हमने इसका एक रोल आउट प्लान बनाया है अभी मैं आपको बताना चाहूंगा कि शिमला लोकल के साथ साथ हमारी वॉल्वो बसे में भी अधिकतम हमें रोल आउट कर दिया है हम इसके साथ साथ नहान, सोलन, पालंपूर, सुन्दर नगर, हमीरपूर, धरमशाला, मंडी, बिलासपूर, नगरोटा, सरकागाट, बैजनात, उनौर, धरमपूर में हमारा टार्गेट है 30 एप्रिल का इमाजल प्रदेश पत परिवे निगम की बसों में यात्रियों को इस महीने से टिकत के कैशलेस भुकतान के सुविधा में लेगी